प्रभु चरणों में वंदन करते हुए मैं प्रशांत सोलंकी स्वागत करता हूं आपका आपके अपने परिवार Vocab Wonders पे। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूंगा कि सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, बहुत ज़बरदस्त होंगे। आज हमारी एक जो बहुत ज़बरदस्ती सीरीज चल रही है Vocab संजीवनी Express, उसकी क्लास नंबर 40 है और आज की क्लास में हम synonyms पढ़ेंगे और सारे के सारे synonyms ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। बस क्लास को शुरू करते हुए मैं बस एक बात आपसे कहना चाहूँगा कि मेरे भाई थोड़ा सा वीडियोस को और शेयर करें, वीडियोस को पूरा पूरा देखें और रेगुलर बेसिस पे अपने दोस्तों को, अपने जानने वालों को, सभी को बताएं कि यहाँ पे इस चैनल पे बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ज़बरदस्त तरीके से Vocab पढ़ाई जाती है। हमारे इस चैनल पे हम vocabulary को कंप्लीट पढ़ाते हैं, यानी कि शॉर्ट्स के माध्यम से, ट्रिक्स के माध्यम से किताब को भी कंप्लीट पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा भी बहुत जल्द हमारी एक सीरीज और शुरू होने वाली है जिसके अंदर हम बहुत ज़बरदस्त तरीके से vocabulary का एकदम पोस्टमार्टम आपके सामने लेके आने वाले हैं। तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से Vocab Wonders पे मैं आप सभी लोगों के लिए लगातार लगा हुआ हूँ, पूरे शिद्दत से लगा हुआ हूँ। तो प्लीज़ मेरे भाई आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को शेयर करें और अपने सभी जानने वालों को और दोस्तों को बताएं। प्रभु जी को नमन करते हुए शुरुआत करेंगे हम आज की अपनी इस क्लास की। और आज synonyms की क्लास नंबर आपकी 9 है और टोटल देखें तो ये क्लास नंबर आपकी 40 है, तो क्लास नंबर 9 है। क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि सीपीओ का नोटिफिकेशन आपका आ चुका है। उस नोटिफिकेशन को लेकर मैंने वीडियो भी बनाई। आप लोगों का अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर भी मैंने देखा 2-3 दिन से काफ़ी सारे बच्चों के मैसेजेस आ रहे थे कि सर कौन सा बैच लेना चाहिए, कोई अलग से स्पेशल बैच लेना है। तो मेरे भाई स्पेशल बैच की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर सीपीओ के लिए आपको करना है तो इंग्लिश का ये रिकॉर्डेड बैच है आरजी विक्रमजीत ऐप पे, जो मेरे द्वारा चलाया गया है और इस बैच के अंदर आपको मैंने हर एक चीज को डिटेल में करा रखा है। ये प्री और मेंस दोनों की कवरेज इसमें मिलती है। सीपीओ, सीजीएल, सीएचएसएल हर एग्जाम के लिए है, ठीक है। सिर्फ 699 में आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में ये बैच मिलता है। इसमें इतने सारे आपके फीचर्स एडेड हैं, तो आप इस बैच को चेकआउट कर सकते हैं। बाकी शुरू करेंगे आज की क्लास। और आज की क्लास का जो पहला वर्ड है that is poise. क्या है पोइज? पोइज क्या होता है मेरे भाई? देखो पोइज एक तो नाउन भी होता है और वर्ब भी होता है। इसको नाउन और वर्ब दोनों तरीके से यूज कर लेते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होता है एकदम ना ठहराव जो होता है ना उसको बोल देते हैं poise. So a calm confident way of behaving, यानी कि बिहेव करने का एक जो एकदम शांत और आत्मविश्वास पूर्ण जो आचरण होता है उसी को क्या बोल देते हैं? पोइज। अब आप इसको कैसे याद रखेंगे? आप अक्सर करके जब फोटोज खिंचाते हैं तो हम कहते हैं बड़ा पोज दे रहा है, पोज दे रहा है, पोज देने के लिए आपको क्या होना पड़ता है? एकदम शांत, आपको ऐसे कॉन्फिडेंट दिखना पड़ता है, आपको पूरा कॉन्फिडेंस दिखाना पड़ता है, आत्मविश्वास से भरा हुआ होना ही आपको दिखना पड़ता है, तभी आपका पोज अच्छा आता है। तो पोज से आप याद रख लेंगे क्या? पोज। सो पोज के लिए शांत और आत्मविश्वासपूर्ण होना चाहिए, तो वैसे ही पोज का मतलब ही क्या हो जाएगा? शांत और आत्मविश्वासपूर्ण आचरण। याद रहेगा मेरे भाई। अगर इसके synonyms की बात करते हैं तो पहला ही आपका वर्ड है इक्वेनिमिटी। इक्वेनिमिटी का मतलब क्या है? देखो भाई, इसमें आपको क्या दिख रहा है? इक्वा दिख रहा है। इक्वा, इक्वा का मतलब क्या है? जब आपका बिहेवियर एकदम इक्वल हो जाए, ना तो आप बहुत ज्यादा उछल कूद कर रहे हो, ये ये मतलब छोटी छोटी बातों पे ना तो खुशी है आपको बहुत ज्यादा और ना ही छोटी छोटी बातों से आप निराश हो रहे हो। अक्सर करके आज की जनरेशन में ये देखने को मिलता है, आज की जनरेशन छोटी सी खुशी मिलते ही ऐसे उछल जाएंगे जैसे कि जमीन पर उनके पैर टच नहीं हो रहे हैं, और छोटा सा भी अगर झटका लग जाए जीवन में तो ऐसे निराश हो जाएंगे जैसे सब कुछ लुट गया हो, सब छोड़ने की तैयारी कर लेंगे। वैसा नहीं रहना है, आपको शांत एवं आत्मविश्वासपूर्ण रहना है, यानी आपको इक्वल रहना है, खुशी में भी और दुख में भी। जो खुशी और दुख दोनों में इक्वल रहता है उसी के अंदर जो क्वालिटी होती है उसी को क्या कहा जाता है? इक्वेनिमिटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इक्वेनिमिटी, यानी कि समभाव कहा जाता है। एक वर्ड है आपका अश्योरेंस। अश्योरेंस का मतलब भी क्या है भाई? आश्वासन एक तरीके से। जब आपके अंदर, जब आप चीजों को लेके अश्योर हैं तो आपके अंदर अश्योरेंस दिखाई देगा। जब आप चीजों को लेके लगता है कि हाँ भाई हम चीजों को लेके श्योर हैं, तो इसको श्योर से ही याद रखेंगे। एस यू आर ई आपका जो होता है, श्योर का मतलब होता है जब चीजों को लेके आप मतलब निश्चित हैं कि ये चीज ऐसे ही है, तो फिर आपके अंदर आत्मविश्वास होगा। सो अश्योरेंस का मतलब बेसिकली क्या हो जाएगा आपका? आश्वासन। और जो पर्सन अश्योर्ड होता है उसको आश्वस्त पर्सन हम कह देते हैं। अश्योर्ड एक एडजेक्टिव है और अश्योरेंस आपका नाउन है। एक वर्ड दे रखा है एप्लॉम्ब। एप्लॉम्ब का मतलब क्या होता है मेरे भाई? मनोबल। जब आपका मनोबल अच्छा हो तो वही बोला जाता है एप्लॉम्ब, ठीक है। तो आप इतने लंबे हो इसीलिए आपका मनोबल ज्यादा है, जितने आप लंबे उतना मनोबल लंबा, बस ऐसे याद रख लेंगे। सो मनोबल बेसिकली लंबा, आप लंब एप्लॉम्ब करके आप याद रख सकते हैं, ठीक है। एक आपका कंपोजर। कंपोजर, इसको याद करने के लिए ट्रिक की भी जरूरत नहीं है। हम कहते हैं ना कि यार आपके अंदर कंपोजर होना चाहिए। कंपोज, कंपोज का मतलब है आप, अगर कोई पर्सन कंपोज्ड है, कंपोज्ड है इसका मतलब है वो उसके अंदर बिखराव नहीं है, वो इकट्ठा है, वो अपने अंदर चीजों को जुटाए हुए है। और मेरे भाई आप हमेशा याद रखना, जीवन में आप जो भी काम करने निकले हैं आप उस काम में तभी सफल हो पाओगे जब आपके अंदर कंपोजर होगा। जैसे कंपोज का मतलब क्या होता है? कंपोज का मतलब होता है चीजों को इकट्ठा करके कुछ बना दिया। जैसे कोई म्यूजिक कंपोज करता है, कंपोज करने का मतलब होता है बनाना।
और अगर आपके अंदर चीजें इकट्ठी हैं, आपके अंदर चीजें इकट्ठी बन के कुछ मतलब इकट्ठी होके कुछ बना रही हैं, आपके अंदर एक चीज है, धैर्य बनाती है, तो वही आपका क्या कहलाता है, कंपोजर कहलाता है। और ध्यान रखना, जीवन में कंपोजर का होना बेहद जरूरी है। अगर आपके पास में कंपोजर नहीं है तो आप छोटी-छोटी मुश्किलों से हार जाओगे, आप छोटी-छोटी चीजों के सामने परास्त हो जाओगे। लेकिन अगर आपके पास में कंपोजर है, आप अगर आपके पास में डिटर्मिनेशन है, तो ध्यान रखिएगा कि सफलता आपको मिलना तय है, उससे दूर आपको कोई नहीं कर सकता है। आगे बढ़ेंगे भाई, अगला जो आपका वर्ड है that is slacken. Slacken, slacken एक वर्ब है। ये बना किससे? आपका एक एडजेक्टिव होता है स्लैक। स्लैक एक एडजेक्टिव है। खास करके आपने देखा होगा कई बार हम नाउन या एडजेक्टिव में ई एन लगा के वर्ब लगा देते हैं। जैसे आप देखोगे लाइक फास्ट होता है एडजेक्टिव, फास्टन हो जाता है उसी के लिए आपका वर्ब। हाइट, हाइट यानी कि ऊंचाई, नाउन, हाइटन आपका ऊंचा करना किसी को, तो वर्ब बन जाता है। ऐसे ही स्लैक, स्लैक का मतलब होता है लूज, ढीला, और वहीं से आपका नाउन वर्ब बन जाता है स्लैकन। तो स्लैकन का मतलब भी वही होता है बेसिकली टू बिकम और मेक समथिंग स्लोअर, किसी को स्लो कर देना या किसी का स्लो होना या किसी को स्लो करना या फिर किसी को लेस इफेक्टिव बना देना, किसी का जो प्रभाव है वो कम कर दिया। सो आपने क्या कर दिया, चीजों को स्लैकन कर दिया। तो स्लैकन याद कैसे रखोगे भाई? देखो स्टडी एस से तो स्टडी और लैक आपको यहाँ पे दिख ही रहा है। जब आपके अंदर चीजों की लैक होने लगती है तो ही, मतलब कोई भी चीज है, यहां से आप स्टडी को भी ना कनेक्ट करके जस्ट अगर इस शब्द को ही देखें तो इसमें लैक है। लैक का मतलब क्या होता है मेरे भाई? लैक का मतलब होता है कमी। अगर किसी के अंदर किसी चीज की कमी है तो वो कैसा हो जाएगा? स्लोअर हो जाएगा, उसके अंदर चीजें स्लो हो जाएंगी, वो कैसा हो जाएगा, उसका इफेक्ट जो है वो कम हो जाएगा, लेस हो जाएगा। सो लैक होने की वजह से ये होता है। तो स्टडी में लैक की वजह से लोग कमजोर हो जाते हैं क्योंकि वो ढंग से पढ़ाई नहीं करते, मेहनत नहीं करते हैं। मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट जीवन में नहीं है मेरे भाई। आगे देखेंगे इसके कुछ synonyms हैं। देखो भाई, डिक्रीज होना, डिक्रीज का मतलब है घटना, इसमें कोई ऐसा याद करने के लिए ट्रिक की जरूरत नहीं, बहुत कॉमन वर्ड है। इंक्रीज का मतलब बढ़ना और डिक्रीज का मतलब घटना। एक वर्ड है आपका अबेट। अबेट को आप कैसे याद रख सकते हैं? जैसे मान लीजिए कोई बहुत गुस्से में है, आपको उसका गुस्सा कम करना है तो आप क्या कहेंगे? आ बैठ, आ बैठ मैं तुझे बताता हूँ। या फिर किसी को टेंशन हो रखी है, फिर आप उससे कहते हैं आ बैठ, आठ बजे बैठते हैं, है ना, लगाएंगे दोनों यार। तो आप बैठ, जब आप किसी को बैठने के लिए कहते हैं तो आप उसके गुस्से को कम कर रहे होते हैं। सो अबेट का मतलब भी क्या होता है? किसी चीज को कम करना या घटाना। तो आ बैठ, तेरा गुस्सा कम होगा, तो आ बैठ, आ बैठ, तो अबेट का मतलब क्या हो जाएगा? बेसिकली किसी चीज को कम करना। याद रहेगा मेरे भाई।
आगे देखेंगे डिमिनिश। देखो डिमिनिश के लिए भी ट्रिक की जरूरत नहीं है, आपने अक्सर करके बचपन से सुना होगा कि डिम कर दिया किसी चीज को। डिम करने का मतलब ये है किसी चीज को कम कर दिया। सो डिमिनिश करना यानी कि कम करना। अक्सर करके आपने सुना होगा, जैसे हम जब गांव में थे, आजकल तो जैसे जब से शहर में आए हैं तो ये समस्याएं खत्म हो गई कि लाइट नहीं आ रही है या आ रही है तो कम आ रही है। पहले तो बड़ी समस्या थी भाई, जब हम गांव में थे सबसे पहले तो लाइट आती ही नहीं थी, कहीं कहीं मतलब बहुत बहुत टाइम निकल जाता था। जब लाइट आती भी थी तो पता चला किसी दिन लाइट इतनी कम आ रही है कि उससे कुछ चल ही नहीं पा रहा है, प्रॉपर बल्ब भी नहीं जल पाते थे। और आजकल तो ये वाइट बल्ब होते हैं, जब हम गांव में थे तो हमारे टाइम पे तो वही बल्ब हुआ करते थे जो लाल रोशनी देते हैं ना, तो लाइट जब डिम आती थी तो बस उनके अंदर ना एक लाल जो स्प्रिंग थी ना वही चमकती थी, इतनी भी लाइट नहीं दे पाते थे जितना दिया देता है। तो हम कहते थे यार बहुत डिम लाइट आ रही है। तो डिम का मतलब होता है बेसिकली कम। हमारे साथ तो और भी ज़्यादा बड़ी दिक्कतें थी। हमारे यहाँ पे क्या था, एक्चुअल में छोटा ही गांव था, बड़ा गांव तो हमारा है नहीं। और जो ट्रांसफार्मर होता है ना गांव का, भाई अगर वो फूक गया, मान लीजिए कि तीन चार महीने जाते थे कम से कम, ट्रांसफार्मर लाने वाला ही कोई नहीं था। तीन चार महीने मिनिमम जाते थे। कई बार ऐसा भी हुआ है कि आठ आठ नौ नौ महीने निकल गए, गाँव में लाइट नहीं आई। हम तो उस ज़माने में भी गांव में थे और पड़ोसी गांव में, और ये मैं बहुत पुरानी बात नहीं कर रहा हूँ, मोबाइल भी चलने के लिए थे तब तक। हमारे गांव में लाइट नहीं आती थी, हम पड़ोसी गांव में जाके मोबाइल चार्ज करके लाते थे। क्रिकेट मैच देखना होता था पड़ोसी गांव में जाके देख के आते थे। तो इस टाइप के हम उस एरिया से बिलोंग करते हैं। अब तो बहुत सारी सुविधाएं हर गांव-गांव में पहुंच गई, सरकार ने हर तरीके से, हर सरकार ने अपने हिसाब से बढ़िया काम करें, तो आज की डेट में सुविधाएं हैं नहीं तो बहुत बहुत बड़ी दिक्कत रहती थी। आजकल तो हमारे गांव में ऐसा होता है, ट्रांसफार्मर अगर जिस दिन फूकता है, जिस दिन फूका उसी के शाम को रख जाएगा नया आके, पहले नहीं रखता था। आ जाओ, एक वर्ड आपका दे रखा है लेसन करना। देखो यहाँ पे आप अभी हमने पढ़ा था लेस वर्ड, लेस का मतलब होता है कम। तो अगर लेस को देखेंगे तो एक एडजेक्टिव है और उसमें ई एन लगा दिया तो क्या बन गया, वर्ब। सो लेसन का मतलब क्या हो गया, कम। लेस का मतलब होता है कम और लेसन का मतलब कम करना। आगे देखोगे भाई मिटिगेट, मिटिगेट का मतलब भी होता है क्या, चीजों को कम करना, मिटिगेट करना। कैसे याद रख लेंगे इसको भाई, मिट्टी गेट के बाहर कर दो जिससे कि कूड़ा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिससे गंदगी कम हो जाएगी। मिट्टी गेट के बाहर, मिट्टी को कम कर दो, मिट्टी गेट कर दो, मिट्टी गेट कर दो। सो मिटिगेट यानी कि कम करना बेसिकली। आगे देखेंगे भाई अगला आपका वर्ड है म्यूनिफिसेंट। म्यूनिफिसेंट मैंने आपको एक वर्ड समझाया था मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट का मतलब होता है जबरदस्त, शानदार, बहुत बेहतरीन अगर कुछ है तो मैग्निफिसेंट बोल देते हैं। सो म्यूनिफिसेंट बराबर मैग्निफिसेंट, इतना भी याद रख लोगे तो आपको काम चल जाएगा। So extremely kind and nice to others, जो लोग बहुत अच्छे होते हैं, जो मैग्निफिसेंट होते हैं, वही होते हैं म्यूनिफिसेंट। बाकी इसको और याद रखने का तरीका क्या हो सकता है मेरे भाई, आपको इस वर्ड के शुरुआत में ही मुनि शब्द दिख रहा है, मुनि।
आपने सुना है ऋषि मुनि जो होते थे वो बड़े काइंड होते थे, बड़े दयालु होते थे। तो जो मुनि होते थे वो कैसे थे? आजकल भी मुनि होते हैं वैसे, लेकिन पुराने टाइम के मुनि जो थे वो और भी ज्यादा काइंड होते थे, बहुत ही नाइस होते थे, लोगों का बड़ा ध्यान रखते थे, उदार होते थे। तो मुनिफिशेंट से आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, ठीक है। सो आपको इस वर्ड को इसी तरीके से याद रखना है। बाकी मुन्नी फियांसे बहुत उदार है, वो याद रखने की जरूरत नहीं, मुन्नी छोड़ो, जो मुनि है उस वर्ड को याद रखेंगे, ये आपका अच्छा कीवर्ड है, इसमें इससे याद रखेंगे, ठीक है। ये सत्यम भाई ने पीपीटी बनाई थी तो सत्यम भाई को मुन्नी से कुछ ज्यादा ही लगाव है भाई। भाई को मतलब एक तो कैटरीना कैफ और मुन्नी, मतलब अलग ही सीन है भाई का, है ना। चलो आगे देखेंगे। अगला आपका जो इसके synonyms हैं दैट दे आर के मैग्नानिमस। आपको वर्ड मैंने बताया था मैग्नानिमस, यानी कि मैंने बताया था मगन की नानी करके याद रख सकते हैं, मगन की कोई नानी है बड़ी उदार है। मैग्नानिमस यानी कि मगन की नानी बहुत उदार है। सो मैग्नानिमस, मैग्नानिमस, मैग्नानिमस यानी कि जेनरस, काइंड, दयालु जो होता है उसी को बोल देते हैं मैग्नानिमस। तो काइंड हो गया, जेनरस हो जाएगा आपका, ठीक है। लिबरल, चैरिटेबल, ठीक है, हॉस्पिटेबल भी इवन बोल सकते हैं, अच्छे लोगों के लिए वो वर्ड भी आ जाता है। सो मैग्नानिमस, मैग्नानिमस काइंड हो जाएगा, है ना, लाइट हार्टेड बोल देते हैं। आगे देखेंगे जेनरस। जेनरस का मतलब क्या होता है? वही एक ऐसा पर्सन जो जन जन को रस पिलाए। कैसा रहा होगा? दानशील। इतना दानशील व्यक्ति कि वह सभी जन को क्या करता है भाई? रस पिलाता है। जन और रस यानी कि जेनरस यानी कि दानशील, दयालु। आपने देखा होगा आजकल रहते भी हैं एकादशी वगैरह पे काफी सारे लोग बहुत सारी पब्लिक को यानी जन जन को रस पिला रहे होते हैं, रसना पिला रहे होते हैं, शरबत बना के पिलाते हैं, तो वो क्या होते हैं? जेनरस होते हैं। सो जन को रस पिलाने वाले जेनरस यानी कि काइंड, दयालु जो होते हैं, पोलाइट भी बोल सकते हैं इनको। आगे एक वर्ड है आपका लिबरल। मेरे भाई लिबरल का मतलब भी होता है उदार। अब देखो ये आपका पॉलिटिक्स से रिलेटेड शब्द है तो इसको वहीं से याद रख सकते हैं। अक्सर करके सोशल मीडिया पे मीम चल रहे होते हैं लिबरल लोग, लिबरल यानी कि ऐसे लोग जो उदारवाद की नीति को फॉलो करते हैं। बाकी लिबरल आप वैसे भी याद रख सकते हैं, एक वर्ब होता है आपका लिबरेट करना, लिबरेट कर दिया यानी किसी को आजाद कर दिया, वहीं से आपका नाउन बना है लिबर्टी। लिबर्टी का मतलब होता है आजादी, और वहीं से आपका ये एडजेक्टिव है लिबरल, और लिबरल का मतलब है एक ऐसा व्यक्ति जिस जो जिसके थॉट्स हैं वो थोड़े से आजाद किस्म के हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला वर्ड है चैरिटेबल। तो भाई जो चैरिटी करता है वही चैरिटेबल होता है, चैरिटी करने वाला व्यक्ति ही चैरिटेबल कहलाता है। आगे बढ़ेंगे, अगला आपका वर्ड है प्रोफ्यूज। प्रोफ्यूज, प्रोफ्यूज भाई देखो प्रो का मतलब ही होता है ऊपर के लेवल का, जो चीज पूरे तरीके से ऊपर के लेवल तक हो जाएगी, प्रो लेवल तक फुल होगी, वही आपकी क्या है, प्रोफ्यूज है। यानी कि प्रोफ्यूज का मतलब ही क्या हो जाएगा, ये एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, गिवन और produced in a great quantity, यानी कि प्रचुर या फिर अधिक मात्रा में अगर कोई चीज है तो वही आपकी क्या है, प्रोफ्यूज है। तो इस तरीके से याद रख लेंगे। अगर हम इसको देखें भाई इसके synonyms, तो पहला वर्ड है आपका अबेंडेंट। भाई अबेंडेंट बहुत सिंपल है, कई बार मैंने आपको पढ़ाया भी है। अबेंडेंट का मतलब ही होता है पर्याप्त। तो अब इसको ऐसे याद रख सकते हैं, अब दान, अब और डेंडेंट, तो अबंडेंट यानी कि अब दान दिया करो, आपके पास पर्याप्त धन है। बाकी इसके लिए ट्रिक की मुझे लगता नहीं आपको जरूरत होनी चाहिए। अबेंडेंट, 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 अबेंडेंट एक एडजेक्टिव है। इसके लिए नाउन होता है अबंडेंस, अबंडेंस इसके लिए नाउन हो जाता है। बाकी एक वर्ड है आपका प्लेंटी। प्लेंटी का मतलब ही क्या होता है मेरे भाई, बहुत बड़ी मात्रा, प्लेंटी ऑफ मतलब मिल्क, कोई भी कुछ भी चीज बोल सकते हैं, किसी चीज की बड़ी मात्रा, प्लेंटी। सो प्लेन खरीदने के लिए क्या चाहिए, बहुत पैसों की जरूरत होती है, तो प्लेन यानी कि प्लेंटी यानी कि बहुत पैसे, बहुत। एक वर्ड दे रखा है एम्पल। एम्पल का मतलब भी क्या होता है, प्रचुर, ठीक है। एम्पल का मतलब क्या होता है, प्रचुर। तो आपके पास काफी एप्पल है, एम्पल है, काफी एप्पल एम्पल, ठीक है। बाकी याद रखने की इस ट्रिक को जरूरत नहीं है, ये वर्ड बहुत सिंपल है, कॉमन सा वर्ड है। एम्पल यानी कि प्रचुर, एम्पल यानी कि प्रचुर। नेक्स्ट देखेंगे, अगला आपका वर्ड है ऑस्टेंटेशन। ऑस्टेंटेशन एक्चुअली में ये ऑस्टेंटेशन है आपका नाउन, टी आई ओ एन वाले शब्द नाउन होते हैं। इसके लिए एडजेक्टिव फॉर्म जो होता है दैट इज ऑस्टेंटेशियस। ऑस्टेंटेशियस का मतलब क्या होता है, एक ऐसा व्यक्ति जो दिखावा करे। तो ऑस्टेंटेशन का मतलब भी क्या हो जाएगा, दिखावा, दिखावा, ढोंग बोल सकते हैं, ठीक है। सो सोई डिस्प्ले, सोई का मतलब दिखाने वाली, डिस्प्ले मतलब कुछ चीज का दिखाना, ऑफ वेल्थ पैसे का हो सकता है, टू अट्रैक्ट अटेंशन, लोगों की अटेंशन लेने के लिए दिखावा करना, आडंबर करना, वही क्या होता है बेसिकली ऑस्टेंटेशन होता है। अभी रिसेंटली आपने सुना भी होगा, आ, अनंत अंबानी जी की शादी चल रही है। भाई साहब मतलब अलग लेवल पर शादी कर रहे हैं अंबानी साहब, बहुत पैसा है अंबानी साहब के पास में, बट यार मतलब मैं तो न्यूज़ व्यूज़ देखी थोड़ी सी और शॉर्ट भी बनाया था मैंने इस पर, शायद आज ही आपको मिल जाएगा। नीता अंबानी जो उनकी वाइफ हैं, उन्होंने जो नेकलेस पहना है उसकी कीमत बता रहे हैं 400 से 500 करोड़ के पास, मतलब 400 से 500 करोड़ के बीच में, मतलब 100 करोड़ तो लोग अप्रॉक्सीमेशन में ले रहे हैं वहाँ पे। भाई साहब यहाँ पे लोगों की ऐसी हालत है कि मतलब 100 रुपए के लिए भी लोगों की हालत इधर से उधर बिगड़ जाती है, वहाँ 100 करोड़ तो अप्रॉक्सीमेशन में ले रहे हैं। यहाँ पे कई बार क्या होता है, जैसे जो बाजार बाजार लगते हैं ना, उनमें शनि बाजार, बृहस्पतिवार बाजार, सोमवार बाजार, ये जो लगते हैं, मंगलवार बाजार, बुध बाजार, उन बाजार में जाके 100 रुपए का नेकलेस खरीद रही होती है लड़कियाँ।
स्टाइल मारने के लिए। यहाँ नीता अंबानी ऐसी स्टाइल मार रहे हैं, ये सब सौ सौ करोड़ का ऊपर नीचे वैसे न्यूज़ वाले बता रहे हैं, चार सौ से पाँच सौ करोड़। फिर ऊपर से लड़के की घड़ी देखो, मार्क जुकरबर्ग उसकी तारीफ कर रहे हैं घड़ी की। घड़ी है कितने रुपए की भाई साहब? आठ करोड़ तीस लाख के करीब है उसकी कीमत घड़ी की। और भाई घड़ी है क्या है, है क्या उसमें ऐसा? टाइम तो हम भी देख लेते हैं, हम तो ऐसे ही घड़ी में टाइम ना देखे तो ऐसे यहाँ बोर्ड पे देख लेंगे कि क्या टाइम हो रहा है, बोर्ड में भी नहीं दिखेगा, मोबाइल में देख लेंगे, कहीं और देख लेंगे यार। गजब है ना दुनिया भी भाई। सो ऑस्टेंटेशन का मतलब क्या है? अपने पैसे का जबरदस्त तरीके से दिखावा करना। कुछ नहीं तो किसी को नाचने के लिए डेढ़ सौ, मतलब शायद सेवेंटी फोर करोड़ दिए हैं ना, या सेवेंटी वन करोड़ जितना भी है, सत्तर करोड़ रुपए किसी को नाचने के लिए दे दो, ऐसा अलग ही लेवल है ना ऑस्टेंटेशन। बाकी इसको ऐसे भी याद रख लेना भाई, आस्तीन के सांप दिखावे का प्यार करते हैं, आस्तीन के सांप दिखावे का प्यार करते हैं। आस्तीन के सांपों से जीवन में बहुत बच के रहना मेरे भाई। देखेंगे पहला इसका सिनोनिम है पेजेंट्री। पेजेंट्री, पेजेंट्री का मतलब भी होता है आडंबर। सो पेज की एंट्री पर ही आडंबर दे रखा है। जब पेज की एंट्री करते हैं तो वहां पे ही इतने सारे आडंबर आपको दिखते हैं ना। जैसे बुक्स जब आप कोई भी खरीदते हैं तो आप शुरू में पाएंगे ये प्रीफेस, ये इसका क्या नाम है जो पब्लिकेशन है, एक उसका पेज होगा, एक अबाउट ऑथर होगा। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि जो पेजेस की जो एंट्री है वहीं पर बहुत सारा आडंबर दिखेगा, काम का जो कंटेंट है वो आगे जाके आएगा। सो पेज की एंट्री पे ही क्या है, आडंबर है। सो पेजेंट्री बोल सकते हैं, आडंबर। एक डिस्प्ले, डिस्प्ले का मतलब तो दिखावा होता है, तो इसको बहुत सिंपल वर्ड है। परेड, अब परेड का मतलब क्या है, प्रदर्शन करना। भाई जब जैसे आपने देखा छब्बीस जनवरी या पंद्रह अगस्त पर जब परेड करती है हमारी सेना, तो परेड किस लिए की जाती है? परेड प्रदर्शन ही तो होता है, तो परेड हो गई। प्रिटेंशन, प्रिटेंड करना एक वर्ब होती है, प्रिटेंड कर रहे हैं, प्रिटेंड कर रहे हैं यानी कि दिखावा कर रहे हैं, और वहीं से आपका नाउन बनता है प्रिटेंशन। प्रिटेंशन तो वो टेंशन का करता है दिखावा, बस, तो वही टेंशन का दिखावा कर रहा है, आडंबर कर रहा है, बहाना कर रहा है, प्रिटेंशन कर रहा है। ठीक है, आगे देखेंगे अगला आपका वर्ड है रेवल। रेवल एक वर्ब होती है भाई, रेवल, रेवल एक क्या है, वर्ब है। सो रेवल एक वर्ब है। रेवल का मतलब क्या होता है, मौज मस्ती करना, मौज मस्ती करना। So enjoy yourself in lively noisy way, तो लाइवली और नोइजी वे में अपने आप को इंजॉय करना यानी मौज मस्ती करना, मौज मनाना। कैसे याद रखेंगे भाई, रेवल को याद कर लो, देवल। और आपको पता ही है रिसेंटली एक एनिमल मूवी आई थी। अब यहाँ पे देखो जी बॉबी देओल क्या कर रहे हैं, बॉबी देओल कर रहा है रेवल।
बॉबी देओल कर रहा है रेवल, क्या कर रहा है, मौज ले रहा है भाई, कतई भाई एनिमल मूवी का देखा है ना ये सीन। तो बॉबी देओल कर रहा है रेवल, हो गया जी आपका काम। सो याद हो जाएगा वर्ड, रेवल का मतलब मौज मस्ती करना, बॉबी देओल कर रहा है रेवल, सीधे से याद रख लेना है। देखेंगे इसके synonyms, ये तीन शब्द दे रखे हैं सिनोनिम, ये तीनों ही शब्द आनंद और खुशी को दर्शाने के लिए प्रयोग होते हैं, ठीक है। जैसे कि रिजॉइस, री यानी कि फिर से, जॉइस यानी कि जॉय, फिर से अगर आनंद आने लग जाए किसी चीज में तो वही क्या है, खुश होना। सेलिब्रेट करना, ये बहुत कॉमन वर्ड है, आप सभी जानते हैं, बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, अभी हम थोड़े दिन में होली सेलिब्रेट करेंगे, सेलिब्रेट यानी उत्सव मना रहे हैं। एक्सल्ट करना, मेरे भाई एक्सल्ट का मतलब भी होता है खुशी मनाना। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, जब आपको कोई छोड़ के चला जाता है तो उसको आप एक्स कहते हैं, और जब उस एक्स की करता है कोई इंसल्ट तो फिर कैसी मिलती है खुशी, बहुत सारी। तो एक्स की इंसल्ट करके बहुत खुशी मिली। <coughs> माफी <coughs> सॉरी, थोड़ी सी तबीयत डाउन चल रही है पिछले दो चार दिन से। <coughs> अगला आपका वर्ड है इग्नोमिनियस। इग्नोमिनियस, इग्नोमिनस। इग्नोमिनस का मतलब क्या होता है, मेकिंग you feel embarrassed. कोई भी चीज जो आपको एम्बेरेस्ड फील कराए, कोई शर्मिंदा करने वाली कोई चीज है, तो वही आपकी क्या कहलाएगी, इग्नोमिनस कहलाएगी। क्या कहलाएगी मेरे भाई, इग्नोमिनस कहलाएगी। तो शर्मिंदा करने वाला अगर कुछ है तो कैसे याद रखेंगे, ऐसे मान लीजिए, देखो इग्नोमिनस आपका क्या है, एडजेक्टिव है, इसी का नाउन फॉर्म, नाउन फॉर्म होता है इग्नोमिनिटी, ठीक है। सो इग्नोमिनिटी की आपका इसका नाउन फॉर्म होता है, तो नाउन इग्नोमिटी है। सो इग्नो आपकी एक यूनिवर्सिटी है, इग्नू यूनिवर्सिटी इग्नोमिटी, ठीक है। तो ऐसे करके याद रख लेंगे इसको। मान लीजिए इग्नू यूनिवर्सिटी में कोई केस हो गया, लाइक रेप केस हो गया, और उस केस ने सबको क्या कर दिया, बहुत शर्मिंदा कर दिया। सो इग्नोमिटी बेसिकली, इग्नोनिमिटी बेसिकली क्या हो जाता है, इग्नोनिमिटी या इग्नोनिम, इग्नोमिनस का मतलब क्या हो जाएगा, इग्नोमिनस का मतलब है शर्मिंदा। कोई भी चीज ऐसी जो शर्मिंदा कर दे वही इग्नोमिनस हो जाएगा, ठीक है। देखेंगे <clears throat> गला अटक सा रहा है, है ना। तो डिसऑनरेबल एक वर्ड दे रखा है आपका, डिसऑनरेबल। ऑनर का मतलब सम्मान होता है और डिस लगा दिया तो जो सम्मान को गिराए। ऐसे ही ग्रेस, ग्रेस का मतलब क्या होता है, सुंदरता, और डिस लग गया तो जो सुंदरता को कम करे, जो ग्रेस को खराब करे वही डिसग्रेसफुल हो जाएगी चीज, तो अपमानजनक हो जाएगी। अगर अगला वर्ड देखेंगे तो वर्ड है आपका एसेंट। एसेंट, एसेंट बेसिकली क्या होता है मेरे भाई, एसेंट का मतलब होता है स्वीकृति।
जब हम किसी को अपनी स्वीकृति दे देते हैं वही है। So official agreement to do something, कुछ करने की स्वीकृति दे दी, आधिकारिक स्वीकृति। सो, ऐसे सेंट को बेचने के लिए सरकार ने परमिशन दे दी है। एसेंट यानी कि परमिशन, एसेंट यानी कि परमिशन, एसेंट यानी कि परमिशन। बार बार बोल के याद करेंगे तो याद आसानी से हो जाएगा। एसेंट यानी कि परमिशन। सो जो ऑफिशियल परमिशन मिल जाती है, एग्रीमेंट मिल जाता है, उसी को एसेंट बोल देते हैं। अगर इसके synonyms देखोगे मेरे भाई, सो एग्रीमेंट हो गया, अकॉर्ड हो गया, ट्रीटी कह सकते हैं, कॉन्सेंट कह सकते हैं। कॉन्सेंट एसेंट दोनों सेम मीनिंग होते हैं। ट्रीटी आप सभी संधि जानते हैं। अकॉर्ड का मतलब समझा समझौता होता ही है, एग्रीमेंट सभी जानते हैं। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है रेजोनेट। रेजोनेट करना, रेजोनेट करना, रेजोनेट करना। देखो रेजोनेट का मतलब क्या होता है, एक ध्वनि उत्पन्न करना, लगातार ध्वनि, लगातार ध्वनि उत्पन्न करना। To make a sound continue longer, कोई मतलब गूंजने वाली आवाज उत्पन्न कर रहे हैं बेसिकली, वही होता है रेजोनेट करना। तो रेजोनेट हो गया। रेजोनेट में अगर मेरे भाई हम देखें इसके synonyms, सॉरी पहले इसकी ट्रिक अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं, देखो रेजोनेट करना, रेजोनेट करना, रेजोनेट करना। रेजोनेट में आप इस वर्ड को जब बार बार बोलोगे ना तो इसमें आपको क्या दिखेगा, इसमें आपको दिखेगा रेज करना, रेज करना, रेजोनेट करना, रेज करना, रेजोनेट करना। जब हम किसी चीज को रेज करते हैं, जैसे हमने किसी चीज का वॉल्यूम बढ़ा दिया, रेज करना, उठा रहे हैं, तो किसी चीज को रेज करते हैं तो एक ध्वनि उत्पन्न होती है, वही रेजोनेट करना हो गया। सो रेज करना, रेजोनेट करना। आगे देखेंगे, एक वर्ड इसके लिए दे रखा है क्या, एको दे रखा है। एको का मतलब होता है प्रतिध्वनि, जो ध्वनि वापस आती है, ठीक है। एक होता है रेवरबरेट। रेवरबरेट का मतलब भी क्या है भाई, देखो री और वाइब्रेट, जो चीज बार बार वाइब्रेट होगी चलेगी तो वही रेवरबरेट कर रही है। सो रेवरबरेट का मतलब, बेरेट का मतलब भी क्या है, रेवरबरेट का मतलब भी रिवर्स जो सुनाई दे, गूंज जो होती है उसको रेवरबरेट कह देते हैं, ठीक है। बाकी अगला आपका वर्ड है भाई ऑर्डेन। ऑर्डेन, देखो ऑर्डेन से आपको ऑर्डर जैसा फीलिंग आ रहा है बस, तो ऑर्डेन का मतलब वही होता है कुछ करने के लिए आदेश देना, टू ऑफिशियली मेक समवन, मतलब प्रीस्ट बना देना, बेसिकली आज्ञा देना, प्रीस्ट बना देना। कन्फर होली ऑर्डर्स, किसी के ऊपर होली यानी कि पवित्र ऑर्डर्स देके उसको कुछ बना दिया है, ठीक है। सो ऑर्डेन यानी कि ऑर्डर, ऑर्डेन यानी कि ऑर्डर, ऐसे याद रख लेंगे। पहला इसका सिनोनिम दे रखा है प्रोक्लेम। प्रोक्लेम करने का मतलब होता है चीजों को सामने ले आए, प्रोनाउंस कर दिया, चीजों को हमने ऑफिशियली बता दिया। सो दोबारा क्लेम करने का आदेश दिया गया, तो ऐसे याद रख सकते हैं। बाकी डिक्री, डिक्री का मतलब भी होता है ऑर्डर, आदेश।
ये जनरली नाउन के तरीके से आता है। सो आदेश देना बेसिकली आदेश किसी का जो होता है डिक्री। लेजिस्लेट करना, कानून अगर किसी चीज पर बना दिया है तो एक आदेश जारी हो जाता है कानून के बनते ही। सो लेजिस्लेट, हमारा जो लेजिस्लेचर होता है वही तो कानून बनाता है। सो लेजिस्लेचर क्या करता है, लेजिस्लेट करता है। ऐसे ही कंसिक्रेट करना, खास करके धार्मिक शब्दों में ये लगाते हैं। कॉन्सिक्रेट करने का मतलब भी क्या है, प्रतिष्ठा करना, ठीक है। अभी आपने रिसेंटली देखा भी होगा लाइफ कॉन्सिक्रेशन जो किया गया था, प्राण प्रतिष्ठा जो की गई थी जब राम मंदिर बना था, मैंने उस पर शॉर्ट भी बनाया था, if you people remember. Enact करना, इनेक्ट करने का मतलब भी क्या होता है, जैसे कोई लॉ वगैरह बनी है उसको जब कानूनी रूप से मान्य कर देते हैं तो इनेक्ट कर देते हैं, वो लॉ कानून बन जाती है, ठीक है। सो इन एक्शन करना यानी कि इन एक्ट, एक्ट का मतलब ही क्या होता है, एक्शन। सो इन एक्ट यानी कि एक्शन में लाना किसी चीज को। भाई ये हमारी पूरी क्लास थी आज की। क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा, और भाई अपना फीडबैक भी देते रहें, और भाई वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करें। बाकी ये किताब भाई आप सभी ज़रूर मंगा लें, फ्लिपकार्ट पे, अमेज़न पे और बुक स्केप पे, तीनों जगह अवेलेबल है। बुक स्केप पे ये आपको काफ़ी कम प्राइस में मिल जाती है। ऑफिशियली एक सेलर है हमारे, वो सेल करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई प्लेटफॉर्म ख़राब है या आपके पैसे फंस जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप आराम से ऑर्डर कीजिए, आपका पैसा वहाँ पर सुरक्षित है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बुक स्केप पे क्रांति किताब जो है ये भी हमने काफ़ी कम रेट में कर रखी है, I guess 280 approx इसका कुछ प्राइस है। बहुत अच्छी किताब है मेरे भाई, अगर आपको कॉम्प्रिहेंशन करना है किसी भी एग्जाम के लिए, इससे बेहतर किताब आपको नहीं मिलेगी, मैं गारंटी दे सकता हूँ कॉम्प्रिहेंशन के लिए। बाकी सीपीओ वाले बच्चों, बार बार कह रहा हूँ, अभी दो दिन के लिए ऑफर और चल रहा है इस किताब पे, सो दो दिन का ऑफर है, सीपीओ वॉरियर आप ले सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं, अच्छी किताब है ये भी। आगे मेरे भाई ये हमारा जो है इंस्टाग्राम हैंडल है मेरा, इंग्लिश बाय Prashant sir करके, और ये हमारा टेलीग्राम के दोनों चैनल है, Vocab Wonders और इंग्लिश बाय Prashant sir. इन दोनों चैनल्स को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें सारे लोग और ज्वाइन कर लें इनको, क्योंकि इन पर भी बहुत सारा कंटेंट आपको मिलता रहता है। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को शेयर जरूर करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।